तो आज मैं आपको वो आठ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने जा रहा हूं जो आप ध्यान रखें multi vendor platform बनाने से पहले। Hello everyone, this is Kamal Bunkar from Blue F Software. और जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग मोस्टली eCommerce Solution बनाते हैं, single vendor eCommerce solution, multi vendor eCommerce solution, और हम लोग custom development भी करते हैं। जैसे कुछ कस्टमर हैं उनके लिए हमने custom app और website बनाई है जहाँ पे उनके daily tournaments, photo, videos upload होते हैं, कुछ अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर बनाए, बट मोस्टली हम लोग eCommerce में डील करते हैं। हमारे पास एक्सपर्टीज है eCommerce app develop करने की, हम बहुत सालों से ये डेवलप करते आ रहे हैं। हमारे मोर देन 300 कस्टमर है जिनके लिए हमने custom app बनाए हैं और उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमने ऐप को और website को कस्टमाइज़ किया है। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ रेडीमेड जो हमारे पास होता है स्ट्रक्चर बस वही सेल आउट करते हैं, हम custom solution देते हैं। अब तो हम three D eCommerce solution भी प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे वर्चुअल शोरूम, जहाँ पे कस्टमर शोरूम के अंदर जा सकता है, पूरा शोरूम को देख सकता है 360 डिग्री से, प्रोडक्ट को देख सकता है, उसको जूम इन जूम आउट कर सकता है, उसको 360 व्यू में देख सकता है, क्योंकि यहाँ पे प्रोडक्ट का थ्री डी मॉडल भी रहता है। तो इससे प्रोडक्ट का क्वालिटी, उसका टेक्सचर, उसका लुक कैसा है, ये समझने में कस्टमर को बहुत ईजी होता है और इस तरीके से रिटर्न रेट जो होता है बहुत कम हो जाता है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि अब मेटावर्स के बारे में सब लोग बहुत एक्साइटेड हैं, इसीलिए अब वर्चुअल शोरूम का भी ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है। तो हम लोग वर्चुअल शोरूम भी बनाते हैं और थ्री डी एक्सपीरियंस भी बनाते हैं। अगर आपको ना सिर्फ शॉपिंग के लिए बट कस्टमर सपोर्ट के लिए या फिर किसी भी तरीके का वर्चुअल एक्सपीरियंस चाहिए तो वो हम बना के देते हैं। चलिए, बट आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ multi vendor eCommerce solution के बारे में। अगर आप एक multi vendor eCommerce platform बनाना चाह रहे हैं जिसमें आप दूसरे सेलर्स को जोड़ेंगे, उनके प्रोडक्ट में ट्रैफिक ड्राइव करेंगे और रिवेन्यू जनरेट करेंगे, तो उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होने चाहिए। तो आज मैं आपको वो आठ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने जा रहा हूं जो आप ध्यान रखें multi vendor platform बनाने से पहले, क्योंकि जब आप इस पे वर्कआउट करोगे तभी आपका प्लेटफॉर्म परफेक्ट बनेगा, तभी इससे रेवेन्यू जनरेट होगा। अदरवाइज आप स्टार्ट कर दोगे या फिर किसी भी कंपनी से कांटेक्ट करोगे और उसको बोलोगे कि हमारे लिए मल्टी वेंडर बना दो, तो वो तो रेडी कर देंगे, लेकिन आपके ऐप का यूएसपी क्या है, आपकी website का यूएसपी क्या है, सेलर्स उससे क्यों जुड़े, और ऐसी बहुत सारी बातें होती है जो आपको ध्यान में रखनी है जिससे आपका रिवेन्यू आए और आपको प्रॉफिट मिले। सिर्फ रिवेन्यू जनरेट करने से बात नहीं बनेगी, आपको प्रॉफिट भी कमाना है उससे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको वो सारी आठ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूं जो आपको ध्यान रखना है। वन बाय वन मैं सारी चीज़ों को कवर करूंगा और अगर आपको कुछ भी डाउट्स हो रहा है, कुछ भी इश्यूज है, तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर दिया हुआ है, या फिर आप मेरी website में आके मुझे मैसेज कर सकते हैं। मोस्टली मैं WhatsApp में एक्टिव हूँ, तो आप मुझे कभी भी कांटेक्ट कीजिए, मैं आपको रिप्लाई करूँगा। तो चलिए डैशबोर्ड की ओर।
ओके, तो हम आ गए हैं हमारे डैशबोर्ड में। तो ये हमारा नया एडमिन डैशबोर्ड है। तो जो आठ पॉइंट मैंने आपको बोला था उसमें सबसे पहला पॉइंट है आपका ऐप का यूआई और यूएक्स सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आपकी ऐप या website कैसी दिख रही है, यूज़र का उसका एक्सपीरियंस कैसा है, आपके प्रोडक्ट कैसे डिस्प्ले हो रहे हैं, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। अगर आपके प्रोडक्ट का लुक और आपकी ऐप का यूआई उतना अट्रैक्टिव नहीं है तो यूज़र उसको एक ऑर्डिनरी ऐप समझेगा, ठीक है। आपके ऐप में या आपकी website से आपकी ब्रांड वैल्यू रिफ्लेक्ट होनी चाहिए कि हाँ आपने कुछ काम किया है इस पर और यहाँ पे जो प्रोडक्ट है वो जेन्युइन है। तो मैसेज जाना चाहिए कस्टमर के पास जब वो आपकी ऐप या website पे विजिट करें। तो सबसे पहला काम होता है आप अपनी ऐप की फिग्मा डिज़ाइन बनवाइए, ठीक है। आप जिस भी कंपनी से काम कर रहे हैं या फिर आप जिस भी फ्रीलांसर को हायर करके रखें उसे बोलिए कि आप उसके फिग्मा डिज़ाइन भी बनवाइए, क्योंकि वो फ्रीलांसर है, जो टेक्निकल डेवलपर होते हैं वो फिग्मा डिज़ाइन नहीं बनाते, उसके लिए आपको you I U X designer जो होते हैं उसको हायर करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप किसी कंपनी के थ्रू जाते हैं या फिर आप हमारे पास आते हैं तो हम सबसे पहले आपकी ऐप की फिग्मा डिज़ाइन रेडी करवाएंगे। तो फिग्मा डिज़ाइन कुछ इस तरीके से होती है। इसमें आप फिग्मा एक website है फिग्मा डॉट कॉम, आप उसमें अपना भी अकाउंट बना सकते हैं और अगर आप चाहते हैं तो आप खुद भी अपना फिग्मा डिज़ाइन खुद ही रेडी कर सकते हैं। ये बहुत ईजी टूल है, आप इजीली बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास एक्सपर्टी नहीं है, आप इसमें थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं है, तो आप किसी U X U I designer से कांटेक्ट कीजिए, वो आपके लिए बना देगा। ओके, तो सबसे पहली चीज़ आपका यू आई यू एक्स कैसा है। Okay, U I means appearance और यू एक्स मतलब यूज़र का एक्सपीरियंस। ओके, तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रखती है हर एक प्रोजेक्ट के लिए। तो हम हमेशा कस्टमर के लिए you I you x ready करवाते हैं। Custom U I U X होता है, कस्टमर की रिक्वायरमेंट, उनके प्रोडक्ट को समझ के हम ये डिज़ाइन करवाते हैं। जैसे कि आप इस ऐप में देख रहे हैं, ये क्लॉथिंग ऐप है। क्लॉथिंग ऐप में आपके प्रोडक्ट को ज़्यादा विजिबल दिखाना है, इसलिए यहाँ पे जो कार्ड का हाइट ज़्यादा है। ओके, अदरवाइज़ यहाँ पे अगर कुछ बाइक का या कार के ऑटो पार्ट्स का या कुछ दूसरे टाइप के प्रोडक्ट होते तो हम इसको थोड़ा छोटा भी कर सकते थे, लेकिन क्योंकि हमको प्रोडक्ट की विजिबिलिटी ज़्यादा दिखानी है, ऑटो पार्ट को हम यहाँ पे बहुत बड़े में दिखाएं तो अच्छा नहीं लगेगा। बट यहाँ पे कपड़े हैं या फिर कुछ कॉस्मेटिक टाइप का आइटम है या फिर कुछ ऐसी एसेसरीज है जिसको लोग वेयर करते हैं, इसलिए फिग्मा डिज़ाइन में ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती है कि ऐप में प्रोडक्ट कैसे डिस्प्ले होगा। साथ ही साथ उसमें इतनी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि कस्टमर को एक बार में समझ में आ जाए कि प्रोडक्ट में कितना परसेंट ऑफ है और उसको कैसे बाय करना है। फिग्मा डिज़ाइन हम पहले बनाते हैं, फिर उसके बाद उस पर डेवलपमेंट स्टार्ट करते हैं। तो आप भी सबसे पहले फिग्मा डिज़ाइन पे काम कीजिए, उसको तैयार करवाइए। बिना फिग्मा डिज़ाइन रेडी किए आप अगर सिर्फ किसी कंपनी के पास जाते हैं, उसे बोले कि हमारे लिए मल्टी वेंडर एक सेटअप कर दीजिए, तो कंपनी को आपकी रिक्वायरमेंट समझने में और उसको इम्प्लीमेंट करने में बहुत दिक्कत आएंगी जब तक आप उसको ये बताएंगे नहीं कि आपको कलर थीम कैसी चाहिए, आपको क्या-क्या एलिमेंट चाहिए यूआई में, तब जाके वो फाइनल, फाइनलाइज हो पाएगा कि हाँ हमारी ऐप का लुक और वेबसाइट का लुक कैसा रहेगा। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट वो है आपका सेलर का कमीशन और आपका रेवेन्यू मॉडल। Multi vendor में बहुत टाइप के कमीशन मॉडल होते हैं, बट अभी मैं आपको कुछ कमीशन मॉडल में बताता हूँ जो आप यूजुअली देखते हैं या फिर आप जिनको अपने स्टोर में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। पहला जो आपको मालूम है वो है category wise commission. Flipkart, Amazon में कैटेगरी वाइज कमीशन होता है। प्रोडक्ट किस कैटेगरी को बिलोंग करता है उसके बेस पे उसका कमीशन रेट डिसाइड होता है। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स में वन से टू परसेंट तक होता है, फर्नीचर में बहुत ज़्यादा होता है चार से पाँच परसेंट तक। तो इसी टाइप से कैटेगरी वाइज कमीशन होता है। दूसरा एक बहुत ही सिंपल कमीशन मॉडल है, वो है जो ऑर्डर आएगा उसकी ऑर्डर वैल्यू पे आप कमीशन लेंगे। वो एक से दो परसेंट या तीन परसेंट कुछ भी हो सकता है, वो आप डिसाइड करेंगे आपका मॉडल कैसा है। बट इस केस में सेलर्स के लिए दिक्कत होती है कि वो प्रोडक्ट का प्राइस जो है उस तरीके से डिसाइड करें कि उसको भी प्रॉफिट हो और आपका कमीशन भी निकल जाए। इसके बाद एक और कमीशन मॉडल होता है, वो होता है प्रोडक्ट वाइज। कुछ Multi vendor platform है जो प्रोडक्ट वाइज कमीशन चार्ज करते हैं, यानी उसमें जब आप प्रोडक्ट ऐड करते हो उसी टाइम पे आपको उसका डिफाइन करना पड़ता है कि ये प्रोडक्ट कितने का है, इसमें उसका कमीशन रेट क्या रह सकता है। जब ये रिक्वेस्ट एडमिन के पास आती है तब वो डिसाइड करता है और सेलर उसको रिक्वेस्ट भेजता है कि हाँ मुझे, मैं इस प्रोडक्ट पे इतना कमीशन दे सकता हूँ। एक और मॉडल होता है वो है सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल, जिसमें सेलर को multi vendor platform use करने के लिए हर महीने कुछ फ़ी पे करनी पड़ती है। जैसे कि आप एग्जांपल ले सकते हो कि शॉपिफाई में, शॉपिफाई में आपको अपनी वेबसाइट को एक्टिव करके रखने के लिए आपको मंथली कुछ पे करना पड़ता है। इसी तरीके से बहुत सारे multi vendor platform एग्जिस्ट करते हैं जिसमें सेलर को पर मंथ का कुछ फ़ी चार्ज करते हैं। इसमें और भी मॉडल होते हैं, डिपेंड करता है आपका बिजनेस कैसा है और आपने उसका वर्कआउट कैसे किया है। क्योंकि सबसे पहले आपको आपके रेवेन्यू मॉडल पे ही वर्कआउट करना है, क्योंकि अगर आप रेवेन्यू मॉडल पे वर्कआउट नहीं करेंगे तो सेलर का commission, shipping fees, payment gateway की फीस, रिटर्न रेट, इन सब का खर्चा आप कैसे निकालेंगे। तो आपको सबसे पहले रेवेन्यू मॉडल पे काम करना है। अब तीसरा पॉइंट आता है, सेलर जब आपके प्लेटफॉर्म पे जुड़ेगा तो उसको सहूलियत होनी चाहिए कि आपका प्लेटफॉर्म वो एक्सेस कर पाए। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान रखनी है। पहला, क्या आप सेलर को ऐप प्रोवाइड कर रहे हैं, सेलर ऐप। अगर आपके पास बजट अच्छा है आप सेलर ऐप भी बनवा सकते हैं तो वेल एंड गुड। अदरवाइज आपका वेंडर पैनल थोड़ा रिस्पॉन्सिव होना चाहिए ताकि सेलर उसको अपने मोबाइल से एक्सेस कर पाए। वेंडर पैनल के सारे फंक्शन मोबाइल से एक्सेस करना बहुत मुश्किल है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है, बट इतना मोबाइल कंपेटेबल होना चाहिए ताकि वो मोबाइल में आराम से ओपन हो सके। जब आपका सेलर आपके साथ जुड़ता है तो वो अपने प्रोडक्ट को ऐड करना चाहेगा, तो सेलर की सहूलियत बहुत ज़रूरी है और इसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है बल्क अपलोड, क्योंकि सेलर के पास ऑलरेडी प्रोडक्ट है और वो उसको बल्क अपलोड करना चाह रहा है और प्रोडक्ट के प्राइस क्या होते हैं, चेंज होते रहते हैं। तो ये ऑप्शन आपके मल्टी वेंडर में होना चाहिए कि प्रोडक्ट का प्राइस अपडेट कर सके यूजिंग एक्सेल सीट। तो जैसे कि आप ये एक डैशबोर्ड देख रहे हैं, ये हमारा वेंडर पैनल का डैशबोर्ड है। इसमें बल्क अपलोड का ऑप्शन दिया हुआ है। तो बल्क अपलोड के लिए एक्सेल सीट को रेडी करने के लिए आपके पास पहले से कैटेगरी का सीट, ब्रांड का सीट, एट्रीब्यूट के सीट, ये सारी सीट आपको डाउनलोड करनी पड़ेंगी। और उसके बाद जब आपका फाइनल सब कुछ डाउनलोड हो गया, उसके बाद आप ये सैम्पल सीट डाउनलोड करके अपना नया प्रोडक्ट की एंट्री करेंगे इस सैम्पल सीट को देखते हुए। इस सैम्पल सीट में आपको कैटेगरी का नाम, ब्रांड का नाम, उसकी एट्रीब्यूट का नाम, ये सारी एंट्री करनी होगी। जब आप एंट्री कर लोगे उसके बाद आप प्रोडक्ट को अपलोड कर सकते हो और आप इन्वेंट्री भी अपडेट कर सकते हो। तो यहाँ पे इन्वेंट्री अपडेट करने का ऑप्शन भी दिया हुआ है। इसमें नए प्रोडक्ट ऐड नहीं होंगे, सिर्फ उनके प्रोडक्ट के प्राइस, उसका स्टॉक क्या है वो अपडेट होगा। तो ये सारे ऑप्शन हमारे एग्जिस्टिंग multi vendor solution में अवेलेबल है। इसके बाद का जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है प्रोडक्ट की इमेज और कैटेगरी की इमेज और कैटेगरी को हम कैसे डिस्प्ले करेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, फिग्मा डिज़ाइन में हमने प्रोडक्ट की हाइट को बहुत बढ़ा के रखा हुआ है जब वो क्लॉथिंग सेगमेंट है। लेकिन अगर वो हार्डवेयर सेक्शन होगा तब हम प्रोडक्ट को बहुत बड़ा नहीं दिखाएंगे, हम उसको थोड़ा छोटा ही दिखाएंगे, नॉर्मल साइज़ का। आपको अपने multi vendor platform को रेडी करने से पहले आपको ये स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि आपकी प्रोडक्ट की इमेज किस साइज़ की होनी चाहिए, उसका डायमेंशन क्या होगा, और जब वो थंबनेल में दिख रहा है उस टाइम पे और जब वो फुल स्क्रीन पे दिखे तब। तो इस तरीके से अगर आप ये सारे पैरामीटर पहले ही डिसाइड करते हैं और उसी तरीके में या उसी प्रोपोर्शन में इमेज को कैप्चर करते हैं तो आपके प्रोडक्ट की विजिबिलिटी ऐप में बहुत अच्छी रहेंगी और आपकी ऐप और वेबसाइट की ओवरऑल विजिबिलिटी और आपकी ब्रांड वैल्यू बहुत अच्छी बनेगी। आप किसी भी वेबसाइट, मिंत्रा, अमेज़ॉन कहीं पे भी जाके देखिए तो वहाँ पे प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। Display quality, not product actual quality but display quality, यही कस्टमर को अट्रैक्ट करती है। तो हमेशा Multi vendor start करने से पहले आप ये डिसाइड कर लीजिए कि हमारा प्रोडक्ट किस प्रोपोर्शन पे दिखेगा, उसका इमेज का हाइट विड्थ कितना होना चाहिए, 600 बाई 400 या फिर 400 बाई 600 या फिर और बड़े डायमेंशन की। हमारे मल्टी वेंडर सिस्टम में हमने ऑलरेडी इमेज कंप्रेशन बना के रखा हुआ है, उसमें इमेज के अलग-अलग डायमेंशन बनते हैं ताकि जब इमेज, बहुत सारी इमेज दिख रही है थंबनेल में तो वो छोटे साइज़ की हो ताकि वो जल्दी लोड हो जाए, और जब यूज़र उसको प्रोडक्ट डिटेल पेज में देखेगा तब उसको थोड़ी बड़ी इमेज दिखेंगी और फुल स्क्रीन मोड पे उसकी एक्चुअल इमेज दिखेंगी। इस तरीके से हमारी ऐप फास्ट भी होती है और उसमें प्रोडक्ट की क्वालिटी भी अच्छी होती है। नेक्स्ट पॉइंट है Payment gateway. Payment gateway हर एक ECommerce app के लिए बहुत ज़रूरी है। आप इंडिया में रेजर पे यूज़ कर सकते हैं या पेटीएम यूज़ कर सकते हैं, बट आपका Payment gateway कौन सा होना चाहिए जो आपको सपोर्ट प्रोवाइड करे, और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका यूपीआई पेमेंट फ्री होना चाहिए। बहुत सारे Payment gateway अभी भी यूपीआई पेमेंट में भी चार्ज करते हैं, तो वो Payment gateway चूज़ कीजिए जो यूपीआई के लिए आपको चार्ज नहीं करते। हम हमारे कस्टमर के लिए मोस्टली रेजर पे लगाते हैं। अगर इंटरनेशनल कस्टमर हैं तो उनके कंट्री के बेस पे जो Payment gateway होता है हम वो लगाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है शिपिंग। कस्टमर ने ऑर्डर तो कर दिया, अब आप उसको प्रोडक्ट को डिलीवर करना है, तो कस्टमर जब भी ऑर्डर करता है तो एक नोटिफिकेशन एडमिन को, एक सेलर को जाता है। सेलर ऑर्डर को एक्सेप्ट कर सकता है या रिजेक्ट कर सकता है। अगर वो एक्सेप्ट करता है तो फिर उसको बताना पड़ता है कि कब डिस्पैच करने वाला है, उसका ट्रैकिंग यूआरएल क्या है। ट्रैकिंग यूआरएल शिप रॉकेट या डिलीवरी या कोई भी थर्ड पार्टी शिपिंग कंपनी की एपीआई यूज़ करके हम ले सकते हैं। तो उसके लिए आपको वहाँ पे अकाउंट बनाना पड़ता है। उनके भी अलग-अलग प्लान्स होते हैं, तो आप उनकी website में जाके देख सकते हैं कि शिपिंग के क्या-क्या प्लान हैं। हम हमारे कस्टमर के लिए डिलीवरी बॉय भी ऐप भी देते हैं और Shipping API का इंटीग्रेशन भी देते हैं। मैं सजेस्ट करूँगा कि आप शिप रॉकेट के साथ जा सकते हैं और वो अच्छा सोल्यूशन है। हम उसकी एपीआई को इंटीग्रेट करके देते हैं हमारे प्लेटफॉर्म पे, तो इससे कस्टमर को रियल टाइम में नोटिफिकेशन जाता है और ट्रैकिंग यूआरएल रहता है, तो कस्टमर देख सकता है कि उसका पार्सल कहाँ पे है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपके Multi vendor Solution में आपको कस्टमर का डाटा और सेलर का डाटा मिलता रहे कि वो क्या एक्टिविटी कर रहे हैं, कौन से प्रोडक्ट को देख रहे हैं, कस्टमर ने किस ऑर्डर को रिजेक्ट किया, किसको एक्सेप्ट किया, किस कैटेगरी में गया, किस प्रोडक्ट को देखा लेकिन उसको ऐड टू कार्ट नहीं किया, और किस प्रोडक्ट को ऐड टू कार्ट किया लेकिन उसको फाइनली परचेस नहीं किया। इस टाइप का सारा एनालिटिक रिकॉर्ड आपको मिलना चाहिए। तो हम हमारे मल्टी वेंडर में Google analytics report, Facebook pixel का इंटीग्रेशन, ये सारी इंटीग्रेशन करके देते हैं। और अगर आपको कुछ कस्टम फनल बनाना है तो हम वो भी यहाँ पे इंटीग्रेट करके देते हैं। तो ये सब डिपेंड करता है।
बट हाँ, अगर आप multi vendor solution बनाना चाह रहे हैं तो ये डाटा आपको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप फेसबुक ऐड चलाएंगे या इंस्टाग्राम ऐड चलाएंगे तो यही डाटा आपको कस्टमर को टारगेट करने में हेल्प करेगा और ये आपको एसईओ में भी मदद करेगा। तो बिना फेसबुक ऐड और एसईओ किए बिना आपका ये multi vendor platform बहुत आगे तक नहीं जा सकता जब तक कि आपके पास पहले से एग्जिस्टिंग कस्टमर बेस ना हो। तो अगर आप नया स्टार्ट कर रहे हैं तो आप ये चीज़ें ध्यान रखिए कि आपको एक फेसबुक ऐड और एसईओ करवाना ही पड़ेगा, ताकि आपके, आपका जो रिवेन्यू है वो नेक्स्ट वन मंथ या टू मंथ से ही स्टार्ट होना शुरू कर दे। तो ये आठ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं अपना multi vendor platform बनाने से पहले। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि हमेशा इन आठ पॉइंट्स पे काम कीजिए, उसके बाद ही किसी multi vendor platform पे डेवलपमेंट पे काम करना स्टार्ट करवाइए। अदरवाइज़ आपके लिए बहुत मुश्किल होंगी, क्योंकि आपका डेवलपमेंट तो स्टार्ट हो जाएगा लेकिन जब आप मार्केट में उतरोगे तो आपके पास बहुत सारा डाटा नहीं रहेगा। और अगर आपको किसी भी टाइप की हेल्प या सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप मुझे कभी भी WhatsApp कर सकते हैं, मैं अवेलेबल हूँ ट्वेंटी फोर आवर्स। और multi vendor, single vendor या फिर किसी भी टाइप का custom solution चाहिए आपको, refer system, coupon code, scratch card, lucky wheel या फिर custom algorithm development, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूँगा। तो see you in a next video. और ध्यान रखिए कि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप वर्चुअल शोरूम बना सकते हैं, वर्चुअल कस्टमर केयर सेंटर बना सकते हैं, वर्चुअल बाइक शोरूम बना सकते हैं। तो पॉसिबिलिटी अनलिमिटेड है, बट ये सारी डिटेल मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।